Depression से पीड़ित व्यक्ति क्या करता है, depression से पीड़ित व्यक्ति का व्यवहार कैसा होता है, ये जानने के लिए भगवत गीता के पहले अध्याय का अंतिम श्लोक जानना बेहद जरूरी है। पहला अध्याय अर्जुन विषाद योग। पहले अध्याय में अर्जुन depression का शिकार हो गया और depression के क्या-क्या लक्षण हैं वो हमने पिछले श्लोकों में जान लिए हैं। लेकिन depression से पीड़ित व्यक्ति कैसा व्यवहार करता है वो आप पहले अध्याय के अंतिम श्लोक से जान पाएंगे। संजय बोले, रणभूमि में शोक से उद्विग्न मन वाले अर्जुन इस प्रकार कहकर बाण सहित धनुष को त्याग कर रथ के पिछले भाग में बैठ गए। अर्जुन ने धनुष त्याग दिया है और उदास हताश होकर के रथ के पिछले हिस्से में ऐसे बैठ गए हैं। तो depression से पीड़ित व्यक्ति भी ऐसा ही व्यवहार करता है। वो जॉब पर जाना छोड़ देता है, काम काज करना छोड़ देता है, बस ऐसे बैठा रहता है, आंखें बंद करके ही बैठा रहता है या लेटा रहता है, आंखें खोलता ही नहीं है, पूरा शरीर उसका ढीला ढाला सा हो जाता है, कामकाज करने में मन ही नहीं लगता है और वो करने की कोशिश भी नहीं करता है। जैसे अर्जुन ने धनुष बाण त्याग दिए थे, ऐसे ही depression से पीड़ित व्यक्ति कामकाज को त्याग देता है। जो उसका नित्य कर्म है उसे भी वो छोड़ देता है। कर्तव्य कर्म तो छोड़ता ही छोड़ता है, नित्य कर्म भी छोड़ देता है। जैसे नित्य उठते ही इंसान क्या करता है, कुल्ला करता है, चाय पानी पीता है या कोई अपनी आराधना करता है। लेकिन depression से पीड़ित व्यक्ति ये नित्य क्या कार्य भी नहीं करता है। या डिप्रे-, depression से पीड़ित व्यक्ति आगे के जो कार्य है जैसे नहाना, शौच के लिए जाना या सैर के लिए जाना, ये नित्य कार्य भी नहीं करता है, क्योंकि वो लेट उठेगा, उसके उठने का समय ही गड़बड़ हो जाएगा, सैर पर जाना छोड़ देगा, नहाना पूरी तरह से छोड़ ही देता है। तो depression से पीड़ित व्यक्ति ऐसा ही व्यवहार करता है। जैसे नॉर्मल इंसान अपना नाश्ता पानी टाइम से ले लेता है, चाय पानी लेता है, लेकिन depression से पीड़ित व्यक्ति वो भी छोड़ देता है। तो यहां पर धनुष बाण छोड़ने का मतलब क्या है कि हम अपना जो नित्य कार्य है उनको छोड़ना और साथ ही साथ जो हमारे कर्तव्य कर्म हैं, जैसे आप पिता हो सकते हैं, भाई हो सकते हैं, आप माता हो सकती हैं, बहन हो सकती हैं, गृहिणी हो सकती हैं, आप किसी भी भूमिका में हो सकते हैं या हो सकती हैं। जब जब आप अपने कर्तव्य कर्मों से विमुख होते हैं तब तब आप depression से पीड़ित हो ही जाते हैं। जैसे अर्जुन अपना कर्तव्य युद्ध करना उसे ही छोड़ बैठा था कि अब मैं धनुष बाण नहीं उठाऊंगा। तो हमारे लिए धनुष बाण छोड़ना या depression से पीड़ित व्यक्ति के लिए धनुष बाण छोड़ने का मतलब है कि अपनी ड्यूटी से, अपनी जिम्मेवारियों से विमुख हो जाना। आप पिता हैं, माता हैं, तो आपके बहुत सारे फर्ज हैं, पुत्रों के प्रति, बच्चों के प्रति बहुत सारे फर्ज हैं, लेकिन depression से पीड़ित व्यक्ति उन फर्जों से भी विमुख हो जाता है, उनको भी करना छोड़ देता है। तो पहले अध्याय के अंतिम श्लोक से हम समझ सकते हैं कि depression से पीड़ित व्यक्ति अपने दैनिक कार्य कर्तव्य छोड़ देता है, उनसे विमुख हो जाता है। तो यही depression से पीड़ित व्यक्ति का व्यवहार समझने का एक बहुत अच्छा माध्यम है। Depression से पीड़ित व्यक्ति और अर्जुन में बहुत समानता है। तो आप अर्जुन को एक depression से पीड़ित व्यक्ति समझें कि अर्जुन को depression हो गया है और उसके जो लक्षण हैं, उसकी जो बातें हैं, वो जो जो कह रहा है वही depression से पीड़ित व्यक्ति भी कहते हैं। जो जो अर्जुन कर रहा है, जो जो अर्जुन नहीं कर रहा है, वैसे वैसे depression से पीड़ित व्यक्ति भी करते हैं। जैसे अर्जुन कर क्या रहा है, धनुष छोड़ के बैठ गया है, ये अर्जुन कर रहा है, लेकिन अर्जुन को करना क्या था? युद्ध करना था, उसे वो नहीं कर रहा है। ऐसे ही depression से पीड़ित व्यक्ति घर में बैठ जाते हैं, भाग जाते हैं, ये करने लायक कर्तव्य कर्म नहीं है, और जो करना होता है वो, वो छोड़ देते हैं। तो करने वाला काम छोड़ देना, न करने वाला काम करने लग जाना depression का ही संकेत है। आप इस श्लोक से अर्जुन की मनोदशा पूरी तरह से समझ गए हैं। अब दूसरे अध्याय में ज्ञान योग में अर्जुन का इलाज कैसे होता है वो अगले वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए मानो तो मौज है, वरना समस्या तो रोज रोज है।
महकेंगे फिर से खुशियों के रंग भगवत गीता थेरेपी कोर्स के संग। इतिहास का पहला ऐप जो गीता के माध्यम से ocd depression का इलाज आसान बनाएगा। ocd depression का इलाज हुआ।
और भी आसान, और वो भी bina dvai घर बैठे। किसी को बीमारी की चिंता है तो किसी को चिंता की बीमारी है। भगवत गीता ने लाखों करोड़ों का जीवन बदला है और आपका भी बदलेगा। गीता थेरेपी कोर्स में आपको मिलेगा सभी 11 प्रकार की ocd का संपूर्ण इलाज, जैसे गंदगी का वहम, बार बार हाथ धोना, बार बार सफाई करना, बार बार लॉक दरवाज़ा चेक करना व अन्य सामान की चेकिंग बार बार करना, एक ही विचार बार बार आना, नुकसान व मरने मारने का विचार आना, HIV, rabies, cancer, heart attack का विचार आना, IBS और नींद न आने की समस्या का हल गीता कोर्स में मिलेगा। आत्महत्या वाले विचारों से मुक्ति भी गीता थेरेपी कोर्स से मिलेगी। Rajender Jodhpuria ऐप पर आपको ocd से संबंधित Rajender Jodhpuria की किताब भगवत गीता के मनोवैज्ञानिक रहस्य और अन्य टिप्स पढ़ने को भी मिलेंगे। गीता है महान थेरेपी। गीता में cbt, hypnotherapy, mindfulness, ERP व अन्य बहुत सी साइकोथेरेपीज का समावेश मिलेगा। Rajender Jodhpuria ऐप एक, फायदे अनेक। आज ही प्ले स्टोर से डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो देर क्यों, अभी जाइए डिस्क्रिप्शन में और लिंक पर क्लिक करके प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड कीजिए Rajender Jodhpuria ऐप और पाइए अपनी सभी समस्याओं का हल।
मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।